Hello student, this is Aarti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म करेंगे बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। और आज का एक बहुत ही प्यारा सा मोटिवेशनल थॉट कि सपना एक देखोगे मुश्किलें हजार आएंगी, लेकिन वो मंजर भी, लेकिन वो मंजर क्या खूबसूरत होगा जब आपकी कामयाबी शोर मचाएगी। तो एक बार ज़रा सारे बच्चे क्लास को लाइक एंड शेयर करेंगे और ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है, ये आप मुझे कंफर्म करेंगे। हाँ बच्चा, समय आपका क्लास का थोड़ा चेंज हुआ है, तो नाइट से अभी आपका ये दिन में शिफ्ट हो गया है। फोर पी एम अब आपकी क्लास डेली लाइव हुआ करेगी। ओके, चलिए तो बच्चा एक बार ज़रा, यदि जो भी बच्चे हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और एक बार ज़रा देखते हैं कि आज की क्लास आपका पहला क्वेश्चन क्या है। भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य किस सबसे अधिक सामान्य कैंसर किसका होता है? भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर इनमें से किसका होता है बताइए। चलिए बताइए फटाफट। खून का, मुंह का, आंत का या फेफड़ों का? ऑल ओके है। चलिए फिर बच्चा आंसर कीजिए फटाफट से। भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर इनमें से किस चीज का होता है? तो सबसे अधिक सामान्य कैंसर आपका किसका होता है बच्चा? मुंह का। ठीक है, जो आपका किसका, तंबाकू वगैरह खाने से इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा आपका कैंसर फैलता आ, कैंसर फैलता है बेसिकली, जो पूरी तरह से अंदर से आपके माउथ को डैमेज कर सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। जो आपके यूरिनल्स होते हैं यानी वॉशरूम वगैरह होते हैं, उनके आसपास एक तीखी गंध आती है, वो गंध जो होती है इनमें से किस चीज़ की होती है? अमोनिया की, अमोनिया साइनाइड की, नाइट्रस ऑक्साइड की या सल्फर डाइऑक्साइड की? बताइए। जो यूरिनल्स होते हैं या जो वॉशरूम होते हैं उनके आसपास आपकी एक गंध आती है और वो गंध इनमें से किस चीज़ की होती है बताइए। तो वो गंध इनमें से किस चीज़ की होती है बच्चा? आपकी अमोनिया की। किसकी होती है बच्चा? आपकी अमोनिया की होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा? लोटस जावा ओरेकल संबंधित है। लोटस जावा ओरेकल इनमें से किससे संबंध रखते हैं बताइए? वनस्पति विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान, जीव या फिर बच्चा इनमें से कोई नहीं। लोटस जावा ओरेकल इनमें से आपका किससे संबंध रखते हैं? आंसर सारे बच्चे करेंगे क्योंकि क्वेश्चन बिल्कुल भी टफ नहीं है, बहुत इजी क्वेश्चन है और आपके इजी ही आएंगे एग्जाम में क्वेश्चन। ठीक है जी, कंप्यूटर विज्ञान आपको पता है बच्चा, मिनिमम अगर मैं आपके बोलूँ तो तीन नंबर आपके आने के, तीन क्वेश्चन बेसिकली आने के पूरे पूरे चांसेस है। तो भैया नौ नंबर आपका कोई छोटा नंबर नहीं होता है और तीन क्वेश्चन अगर आप लोग पच्चीस में से तीन क्वेश्चन आप गलती करके आ गए तो फिर मतलब क्या होगा, फिर तो आपकी नेगेटिव मार्किंग ही बढ़ेगी। सो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को सही क्वेश्चन करने पर फोकस करना है और ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट पर आप लोगों को फोकस करना है। जितना हो सकता है प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि अभी फ्रेश कंटेंट पढ़ने का तो तुम्हारे पास में इतना समय नहीं है।
सोडियम बाइकार्बोनेट या आपका बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र इनमें से कौन सा है, या किचन सोडा का इनमें से आपका केमिकल फॉर्मूला क्या है? किचन सोडा का केमिकल फॉर्मूला इनमें से आपका क्या है बताइए फटाफट, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। तो क्या है बच्चा आपका किचन सोडा का chemical formula NaHCO3 sodium bicarbonate, और वॉशिंग सोडा का होता है Na2CO3.10H2O। और यदि सोडा ऐश यानी कि यदि आपसे सोडे की राख का फॉर्मूला पूछा जाए तो वो होता है Na2CO3। लेकिन अधिकतर आप लोगों को लिखा हुआ क्या मिलता है, सो, वॉशिंग सोडा के लिए या बच्चा धावक सोडा के लिए सोडियम कार्बोनेट लिखा हुआ मिलता है। तो आप लोगों को अगर ऑप्शन कोई ऐसा मिलता है तो आप लोग उसे भी टिक करके आ सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। हमारे शरीर में उपापचयी को नियंत्रित करने वाले हार्मोन कहाँ से निकलते हैं, यानी हमारे शरीर को जो मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करते हैं वो हार्मोन बेसिकली आपके कहाँ से सीक्रेट होते हैं, बताइए जी। Where do the hormones that control metabolism in our body come from? तो मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने वाले हार्मोन कहाँ से निकलते हैं? पिट्यूटरी नहीं, पिट्यूटरी ग्लैंड को तो बच्चा हम लोग मास्टर ग्लैंड बोलेंगे। मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने के लिए आपके थायराइड ग्लैंड किससे निकलते हैं बच्चा? आपके थायराइड ग्लैंड से निकलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कार की बैटरी में उपयोग किया जाता है, कार की बैटरी के अंदर इनमें से किसका उपयोग किया जाता है? भारी जल, आयरन क्लोराइड, सल्फ्यूरिक अम्ल या इनमें से कोई नहीं। कार की बैटरी के अंदर इनमें से किसका उपयोग किया जाता है बताइए फटाफट। किंग ऑफ एसिड हम लोग किसको बोलते हैं? आपसे अगला क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि किंग ऑफ एसिड हम लोग किसको बोलते हैं, तो ये बच्चा आपका आंसर क्या होगा? Sulphuric acid. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। बस ड्राइवर के जो आपके साइड मिरर होते हैं, बेसिकली इनमें से किस मिरर का इस्तेमाल करते हैं जो आपके गाड़ी वगैरह के या बस के जो आपके साइड मिरर होते हैं? उत्तल या अवतल? समतल तो नहीं होगा। तो गाड़ी के जो बच्चा आपके साइड मिरर होते हैं वो किसके बने होते हैं? वो क्या होते हैं आपके? उत्तल दर्पण होते हैं। क्यों होते हैं आपके कॉन्वेक्स मिरर? क्योंकि उत्तल दर्पण जो होते हैं ये आपकी वस्तु के आकार से छोटी इमेज बनाते हैं और सीधी और आपकी क्या बच्चा वर्चुअल इमेज बनाते हैं। होती दूर है चीज लेकिन आपको पास दिखाई देती है। इनमें से कौन एलर्जी वर्ग का रोग है? इनमें से कौन एलर्जी वर्ग का रोग है बताइए। एलर्जी वर्ग का रोग इनमें से आपका कौन सा है बच्चा? दमा। अस्थमा को हम लोग आपका एलर्जी डिजीज में काउंट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि होता क्या है बेसिकली आपका जो ट्रैकिया होता है, हमारे अंदर जो श्वास नली होती है उस पर आपकी जो फंगस होती है, अस्थमा आपकी बेसिकली एक फंगस से होने वाली बीमारी है। और किस फंगस से? एस्प्रीगेलस फ्यूमिगेटिस फंगस के कारण ये आपकी बीमारी होती है। तो वो आपकी श्वास नली पर जाकर चिपक जाती है, जिससे सांस लेने में दिक्कत होती है, ठीक है, खांसी बहुत जल्दी आ जाती है। तो इसीलिए हम इसको एलर्जी डिजीज में काउंट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब इंसान को ऐसे लगता है जैसे गले में कुछ एलर्जी एलर्जी टाइप हो गई है। सर सीवी रमन को 1930 में नोबेल पुरस्कार इनमें से किस खोज के लिए दिया गया था?
ये इससे ज्यादा इजी क्वेश्चन कुछ हो नहीं सकता, मतलब क्वेश्चन के अंदर ही आपका आंसर छिपा है। बताइए, क्वेश्चन के अंदर ही बच्चा आपका आंसर छिपा है। सर सीवी रमन को 1930 में किस खोज के लिए सम्मानित किया गया था? किस खोज के लिए बच्चा आपका? रमन इफेक्ट के लिए। किसके लिए दिया गया था? बिल्कुल सही आंसर आया आपका रमन इफेक्ट के लिए। बासी मक्खन से दुर्गंध किसके कारण आती है? बासी मक्खन से दुर्गंध आपकी इनमें से किस एसिड के कारण आती है? लैक्टिक, बेंजोइक, ब्यूटेरिक एसिड या आपका सिट्रिक एसिड? बताइए, बासी मक्खन से दुर्गंध इनमें से किस एसिड के कारण आती है? भाई लाइक का रेशो बढ़ा कम है क्लास में, थोड़ा सा लाइक का रेशो बढ़ाएंगे आप लोग जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया, एक बार लाइक करेंगे क्लास को। तो लैक्टिक एसिड किसका आपके दूध के अंदर पाया जाता है। सिट्रिक एसिड आपका जितने भी आपके जो खट्टे फल होते हैं उन सबके अंदर सिट्रिक एसिड पाया जाता है। सिरके के अंदर आपका एसिटिक एसिड पाया जाता है। और ब्यूटेरिक एसिड कहाँ बच्चा आपका मक्खन के अंदर पाया जाता है। ब्यूटेरिक एसिड कहाँ बच्चा आपका मक्खन के अंदर पाया जाता है। चलिए, लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण कार्य में कौन सा सहायक होता है? आरबीसी, बेसिकली आपका आरबीसी बनाने के लिए इनमें से कौन सा तत्व सहायक होता है? आरबीसी बनाने में कौन सा तत्व हमारे शरीर की मदद करता है? तो देखो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स, ये तीनों ही ब्लड सेल्स हमारे शरीर में कहां पर बनती हैं? आपकी बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में। और कौन सी अस्थि मज्जा में? वो भी लाल अस्थि मज्जा में बनती हैं। तो यहाँ पर आपकी आरबीसी की बनने में मदद करता है कौन बच्चा? आपका आयरन, क्योंकि आरबीसी में पाया जाता है हीमोग्लोबिन और हीमोग्लोबिन में आपका क्या पाया जाता है? आपका आयरन पाया जाता है। कैंसर के उपचार में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? कैंसर के उपचार में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? बताइए, कैंसर के उपचार में हम इनमें से किस समस्थानिक का उपयोग कर सकते हैं? कैंसर के उपचार में हम इनमें से किस समस्थानिक का उपयोग कर सकते हैं? आपका कोबाल्ट 60 का। किसका करते हैं? कोबाल्ट 60 का। राइबोसोम्स की खोज किसने की? राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसने की? बताइए, राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसने की? राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसने की? तो राइबोसोम्स को हमने सबसे पहले क्या कहा था बेटा? बेटा एक्चुअली इनको हमने पैलेड पार्टिकल्स कहा था, पैलेड कण कहा था। तो इनकी खोज का श्रेय किसको जाता है? आपके पैलेड साहब को जाता है।
पाचन उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के कार्यविधि में कौन सहायक होता है? इनमें से कौन सा तत्व हमारे शरीर में बेसिकली पाचन, उत्सर्जन और तंत्रिका तंत्र के कार्यविधि में मदद कर सकता है? तो मैंने आपको बोला था जब भी कभी आपके नर्वस सिस्टम या आपके हार्ट के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग ऑप्शन में सोडियम ढूंढेंगे। आप लोग ऑप्शन में पहली प्रायोरिटी क्या होगी, आप लोग सोडियम ढूंढेंगे। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, इन सब के बेसिकली आपकी वर्किंग में कौन मदद करता है, आपका सोडियम मदद करता है। आरक्तता रोग के उपचार में इनमें से किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? आरक्तता यानी जिसके अंदर ब्लड इनसफिशियंसी हो जाए, ब्लड की कमी हो जाए यदि, या जिसको हम लोग एनीमिया डिजीज भी बोल सकते हैं, आरबीसी में यदि किसी इंसान के अंदर आरबीसी की संख्या में कमी आनी शुरू हो जाए तो इनमें से हम किस आइसोटोप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं? आरबीसी का डायरेक्ट कनेक्शन आपका किससे होता है भाई? आरबीसी के अंदर आपका क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है। तो ऑब्वियसली आप लोग क्या आंसर लगाओगे, आयरन 59 का। किसका? आयोडन, आपका आयरन 59 का। और आयोडीन 131 का इस्तेमाल हम लोग किसमें कर सकते हैं? आपका गोइटर रोग में कर सकते हैं, हम लोग घेंगा रोग में कर सकते हैं। क्लियर। कोबाल्ट 60 अभी मैंने आपको बताया था, और फॉस्फोरस 32 का हम लोग स्किन कैंसर में इस्तेमाल करते हैं। लाइसोसोम्स की खोज इनमें से किसने की थी? लाइसोसोम्स की खोज इनमें से किसने की थी? लाइसोसोम्स की खोज इनमें से किसने की थी? डी डूबे ने। किसने की थी बच्चा आपकी? डी डूबे ने की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण इनमें से किससे किया जाता है? कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण इनमें से किससे किया जाता है बच्चा? आपका पोटेशियम से। किससे किया जाता है? ये आपका पोटेशियम से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सजीव कार्बनिक वस्तुओं की आयु का निर्धारण करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है, या इनमें से हम किस आइसोटोप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं बेसिकली आपकी जितनी भी आपकी ऑर्गेनिक मैटर्स की एज का पता करने के लिए। देखो भैया, अब आपकी रिवीजन क्लास है, या यूं समझ लीजिए कि आपके प्रैक्टिस पेपर टाइप की क्लासेस हैं ये। जितना प्रैक्टिस करोगे, जितना आपको पढ़ना था आप लोग पढ़ चुके हो। आपके पास में मोटा मोटा यदि मैं बोलूँ तो 20 दिन के करीब आपके पास में अब आपका समय बचा हुआ है। सो इसमें जितना आप लोग रिवाइज कर सकते हैं, सिर्फ अपने रिवीजन पर ध्यान दीजिए, सिर्फ रिवीजन पर, ठीक है। तो किसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं? आपका कार्बन 14 का। किसका इस्तेमाल करते हैं? कार्बन 14 का इस्तेमाल करते हैं। जीव द्रव्य के खोजकर्ता कौन है? जीव द्रव्य के खोजकर्ता इनमें से कौन है?
जीव द्रव्य के खोजकर्ता इनमें से कौन है? Who is discover the protoplasm? Protoplasm is a physical basic unit of life. जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह बात किसने कही थी? तो जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, ये बात एक्चुअली में कहने वाले थे जूलियस हक्सले, बट इसको एक्सप्लेन किया किसने? पुरकिंजे साहब ने। तो अधिकतर आपको ऑप्शन पुरकिंजे ही मिलता है और आप लोग पुरकिंजे ही टिक करके आएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण किससे किया जा सकता है? थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण इनमें से किससे किया जा सकता है? थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण इनमें से किससे किया जा सकता है? तो थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण के लिए क्या जरूरी होता है बच्चा? आपका आयोडीन जरूरी होता है। क्या होता है बच्चा? आपका आयोडीन जरूरी होता है। भारत में प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? भारत, भारत की प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील इनमें से किस राज्य में स्थित है? बताइए। प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील इनमें से किस राज्य में आपकी स्थित है? तो बच्चा ओडिशा में। किसमें स्थित है ये आपकी? ओडिशा में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है? या एज आ प्रिजर्वेटिव हम इनमें से किस कंपाउंड का इस्तेमाल कर सकते हैं? एज आ प्रिजर्वेटिव हम इनमें से किस कंपाउंड का इस्तेमाल कर सकते हैं? सोडियम बेंजोएट का। किसका? सोडियम बेंजोएट का। साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं किस राज्य में स्थित है? साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं किस राज्य में स्थित है? बताइए। साइलेंट वैली इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो साइलेंट वैली कहाँ पाई जाती है आपकी? केरल में। कहाँ पाई जाती है बच्चा आपकी? केरल, तमिलनाडु नहीं, केरल में है। चलिए, आंख में वर्ण दर्शन यानी कलर विजन किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? हमारी आंखों के अंदर दो टाइप की आपकी सेल्स पाई जाती हैं, rod cells and cone cells. तो यहाँ आपसे कलर विजन की बात की गई है कि कलर विजन जो आपकी डिजीज है वो कौन सी सेल्स के अफेक्ट होने के कारण आपकी आंखों में बनती है, बताइए। तो कलर विजन जो बच्चा आपकी डिजीज है, यदि हमारी आंखों के अंदर कोन सेल्स में आपका कोई डिफेक्ट होता है तो आपको कलरफुल चीजें देखने में प्रॉब्लम होती है, और यदि रोड सेल्स में कुछ प्रॉब्लम होती है तो आपको अंधेरे में देखने में प्रॉब्लम हो सकती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव में गुर्दे का रोग किस प्रदूषण से होता है? किडनी डिजीज इनमें से किस प्रदूषण के कारण हो सकती है? किडनी डिजीज इनमें से किस प्रदूषण के कारण हो सकती है?
आज यार मेरे बिना बोले ही आंसर देने वालों की संख्या बहुत है क्लास में, जितना बच्चा प्रेजेंट है उतना सारा का सारा आंसर कर रहा है। गुड यार, वेरी गुड इवन। क्या बच्चा आपका कैडमियम, किसकी, यदि आपके, यदि आपके आसपास का जो एनवायरनमेंट है उसमें कैडमियम प्रदूषण, कैडमियम पार्टिकल्स ज्यादा पाए जाते हैं, कैडमियम की अमाउंट ज्यादा बढ़ जाती है आपके शरीर में, तो आपको किडनी डिजीज होने के चांसेस पूरे पूरे बढ़ जाते हैं। भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं? भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं बताइए। Forest is found in, forest is found on what percentage of in India? बताइए कितने प्रतिशत भाग पर आपके वन पाए जाते हैं? तो बच्चा कितने आपके 24% पर। प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है? प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है? प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है? कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है आपका? पैप्सिन। कौन करता है बच्चा? पैप्सिन करता है। किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है बताइए। यदि आपको किसी पेड़ की उम्र का पता लगाना है, जैसे कोई पेड़ काटा और आपको उसकी उम्र पता लगानी है कि वो पेड़ कितने साल पुराना था, तो आप कैसे लगा सकते हैं? तो जब आपका पेड़ काटा जाता है तो बेसिकली क्या होता है बच्चा, कुछ इस तरह से उसमें आपको रिंग्स देखने को मिलते हैं, कुछ इस तरह के रिंग्स देखने को मिलते हैं। तो इन रिंग्स को आप लोग काउंट करके, इन रिंग्स को आप लोग काउंट करके उसकी उम्र का पता लगा सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका। कोई नाव डूब जाएगी जब वह अपने भार के ब्लैंक हटाती है। कोई नाव आपकी कब डूब जाएगी? जब वह पानी अपने भार से अधिक हटाएगी, कम हटाएगी, बराबर हटाएगी, या इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं, बताइए। ठीक है, रिंग्स उसका आंसर आपने दे दिया। अब आप लोग क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर देंगे। अप्रोक्स हम लोग 70 टू 75 क्वेश्चन क्लास में डेली कवर करते हैं। अगर हम लोग इसी स्पीड से चलते रहेंगे तो 70 टू 75 क्वेश्चन मैं आपको डेली कवर करा रही हूँ। ठीक है, चलिए ओके। चलिए तो बच्चा ये क्वेश्चन आपका होमवर्क भी रहेगा, लेकिन क्लास अभी आपकी कंटिन्यू है क्योंकि आप लोगों ने बहुत बच्चों ने गलत आंसर दिया है। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन शब्द का मतलब क्या होता है? तो बेसिकली यदि आपको कोई बोले कि आपको डिहाइड्रेशन हो गया है तो मतलब आपके अंदर खून की कमी हो गई है, या आपके शरीर के अंदर ऑक्सीजन की कमी है, या जल की यानी पा-, पानी की कमी हो गई है, या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर बच्चा आपका इनमें से कोई नहीं। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन डिहाइड्रेशन का मतलब आपका क्या होता है कि यदि आपके शरीर में लैक ऑफ वाटर, यानी कि यदि आपके शरीर में जल की कमी हो जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन, मांसपेशियों के संचालन एवं तंत्रिका तंत्र की कार्यविधि में सहायता किस खनिज लवण के द्वारा की जाती है? या हमारी मांसपेशियों के लिए और तंत्रिका तंत्र की कार्यविधि में इनमें से कौन सा आपका मिनरल है जो हेल्प कर सकता है? मैग्नीशियम, सोडियम या फिर बच्चा आपका कैल्शियम और लोहा। तो देखो अब यहाँ पर आपकी मसल्स की बात की गई है, है ना, तो हमारी मसल्स के लिए आपका सबसे अच्छा एलिमेंट या मिनरल आपका कौन सा होता है? मैग्नीशियम होता है, जो हमारी मसल फटीग में भी हेल्प करता है। यदि आपको मसल फटीग हो जाता है तो उसको रिपेयर करने में भी मैग्नीशियम जो होता है बच्चा ये आपका मदद करता है। यदि आपसे पूछा जाए कि हमारी मांसपेशियों के अंदर आपका कौन सा प्रोटीन पाया जाता है तो एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन आपकी मांसपेशियों के अंदर पाया जाता है। औद्योगिक शहरों को प्रदूषित करने वाला घना धूल और सल्फर डाइऑक्साइड युक्त कोहरा क्या कहलाता है? बताइए। यदि आपके आसपास के एरिया में मतलब आ, ऐसे लगता है ना कि कोहरा है, बट वो कोहरा नहीं होता, वो आपका एक तरह से यदि आसपास बहुत ज्यादा धूल है, सल्फर डाइऑक्साइड है, तो वो ऐसे बना लेता है कि जैसे कोहरा है, बट एक्चुअली कोहरा नहीं होता। हम उसको क्या बोलते हैं? धूम कोहरा या बच्चा आपका स्मोक कहा जाता है। ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? आपका स्मोग कहा जाता है। कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? कौन सा बेसिकली आपका विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? Vitamin A, vitamin C, vitamin B या विटामिन डी? कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? तो कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है बच्चा आपका विटामिन डी। कौन सा है? विटामिन डी, जिसका केमिकल नेम कैल्सीफेरोल। इसकी कमी से रिकेट्स, ऑस्टियोपोरोसिस और ऑस्टियोमलेशिया जैसी बीमारी हो सकती है। विटामिन डी बी का केमिकल नेम होता है थायमिन, जिसकी कमी से आपका बेरी बेरी रोग हो सकता है। विटामिन ए का केमिकल नेम आपका क्या होता है? रेटिनोल। इसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस यानी रतौंधी रोग, सूरज ढलने के बाद इंसान को दिखाई देना बंद हो जाता है। और जीरोफ्थैल्मिया, जिसमें इंसान की आंखों में आंसू आने बंद हो जाते हैं। और विटामिन सी, जिसका केमिकल नेम है आपका क्या बच्चा? एस्कोर्बिक एसिड, और उसकी कमी से स्कर्वी रोग यानी मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है। ठीक है जी, चलिए तो बच्चा आपके लिए एक और बहुत ही प्यारा सा मोटिवेशनल थॉट कि खुद को इतना परफेक्ट बनाओ कि जिसने भी आपको ठुकराया है वह आपकी एक झलक देखने को तरस जाए, है ना। ये मैं आपसे डेली बोलती हूँ कि आप लोगों को यदि ऐसे लगता है कि यार कहीं पर रिजेक्शन हुआ है तो उस रिजेक्शन को आप लोग पॉजिटिव लें अपनी लाइफ में और ये सोचें कि यार अब जो अगला मेरा अटैम्प्ट होगा वो इससे कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, एक्यूपंचर क्या है? बताइए एक्यूपंचर क्या है? एक्यूपंचर क्या है? What is acupuncture?
एक्यूपंचर क्या है? तो बच्चा एक्यूपंचर आपका सुइयों से उपचार की एक विधि है, सुइयों से उपचार की एक विधि है। मछलियों के यकृत तेल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? मछलियों के यकृत तेल में इनमें से कौन सा विटामिन पाया जाता है बताइए। मछलियों के लीवर ऑयल के अंदर इनमें से कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा अमाउंट में पाया जाता है? तो कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा अमाउंट में पाया जाता है आपका? Vitamin D. Okay, vitamin D का केमिकल नेम अभी बताया था मैंने आपको, क्या बच्चा? कैल्सीफेरोल। केमिकल नेम बिल्कुल रट के जाना, बिल्कुल रट के जाना। Human disease, unit and dimension और केमिकल नेम, यहीं से आपका क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाने के चांसेस हैं। इसीलिए डेली क्लास में बहुत सारे विटामिन के क्वेश्चन मैं आपके अलग अलग बेसिकली यहाँ पर आ, मतलब कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको करा पाऊँ, जिससे कि ताकि आपकी प्रैक्टिस होती रहे, डेली आपका रिवीजन होता रहे। विटामिन ए का केमिकल नेम आपका क्या होता है? रेटिनोल। इसकी कमी से जीरोफ्थैल्मिया, क्या बच्चा? जीरोफ्थैल्मिया, जिसकी जिसकी कमी जिसमें इंसान की आंखों में आंसू आने बंद हो जाते हैं। नाइट ब्लाइंडनेस यानी इंसान को रात के समय दिखाई नहीं देता। विटामिन बी का केमिकल नेम होता है आपका क्या? थायमिन, और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन बी की कमी से जो फेस पर छोटे छोटे पिंपल्स होते हैं वो भी विटामिन बी की कमी से ही होते हैं। विटामिन ई का केमिकल नेम होता है टोकोफेरोल। विटामिन ई को हम लोग ब्यूटी विटामिन के नाम से भी जानते हैं, जिसे फेस पर झुर्रियां वगैरह हो जाती हैं तो उसको ठीक करने के लिए विटामिन ई आपका हेल्प कर सकता है। वायु में तापमान बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा बताइए। यदि आप मीडियम का टेम्परेचर बढ़ाते हैं, यदि आप मीडियम का टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो बताइए बेसिकली आपके साउंड की स्पीड पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मैंने आपको बताया था कि V is proportional to T, V is proportional to T, यानी यदि आपका एनवायरनमेंट का टेम्परेचर या मीडियम का टेम्परेचर बढ़ेगा तो आपकी स्पीड भी बढ़ती है, साउंड की आपकी स्पीड भी बच्चा बढ़नी शुरू हो जाती है। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जो इनमें से किसके अंदर पाया जाता है, मेल फीमेल या दोनों में? एस्ट्रोजन इनमें से किसके अंदर पाए जाने वाला हार्मोन है? लाइक करें शो जम नहीं रहा क्लास में, जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है एक बार लाइक करेंगे।
बताइए। तो एस्ट्रोजन किसमें पाया जाता है बच्चा? आपका फीमेल में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? आपका फीमेल में पाया जाता है। चलिए, पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण होता है। पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण होता है किसके द्वारा? तो पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण इनमें से किसके द्वारा होता है बच्चा? आपका बैक्टीरिया के द्वारा। किसके द्वारा होता है बच्चा? आपका बैक्टीरिया के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए किस मिश्र धातु का प्रयोग करते हैं? जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए किस मिश्र धातु का हम लोग प्रयोग करते हैं? बताइए। जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए किस मिश्र धातु का प्रयोग करते हैं? जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए हम इनमें से किस मिश्र धातु का प्रयोग करते हैं? तो जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए हम लोग किसका बच्चा? क्रोमियम और निकिल का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। धातु तार में वैद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? किसी भी आपके मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो करने का मेन रीजन क्या होता है? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या फिर नन ऑफ these, या फिर बच्चा आपका नन ऑफ these. बताइए, इलेक्ट्रिक करंट किसी भी मेटल के अंदर इनमें से किसके कारण फ्लो होती है? तो इलेक्ट्रिक करंट किसके किसके कारण? मेटल्स के अंदर जो आपके फ्री इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन भी नहीं कहेंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन जो बच्चा मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इलेक्ट्रिक करंट को यानी धारा को अपने अंदर कैरी करते हैं। अपोहन यानी डायलिसिस का प्रयोग किसकी क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? अपोहन या डायलिसिस का प्रयोग इनमें से किसकी क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? बताइए। अपोहन या डायलिसिस का प्रयोग इनमें से किसकी प्रक्रिया को पूरा करने के लिए? तो डायलिसिस का मतलब होता है ब्लड को फिल्टर करना, ठीक है, जिसमें हमारे ब्लड के अंदर से टॉक्सिक एलिमेंट अमोनिया और यूरिया जैसे एलिमेंट्स को छान कर अलग किया जाता है। तो ये किससे संबंधित है? गुर्दे यानी किडनी से संबंधित है। कंप्यूटर का दिमाग इनमें से किसको कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग इनमें से किसे कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग इनमें से किसे कहा जाता है? बताइए। कंप्यूटर का दिमाग इनमें से किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर का दिमाग इनमें से किसको कहा जाता है? किसको बच्चा? सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को हम लोग क्या कहते हैं? कंप्यूटर का दिमाग कहते हैं। रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम की फुल फॉर्म होगी और रीड ओनली मेमोरी रोम की फुल फॉर्म होती है। गलित कैल्शियम सिलिकेट को क्या कहा जाता है? गलित कैल्शियम सिलिकेट को क्या कहा जाता है?
बताइए। गलित कैल्शियम सिलिकेट को आपका क्या कहा जाता है बच्चा? स्लैग कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? आपका स्लैग कहा जाता है। टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? टमाटर का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है बताइए। टमाटर का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? तो टमाटर का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? आपका लाइकोपिन के कारण। किसके कारण? लाइकोपिन के कारण। गाजर किस प्रकार की जड़ें हैं? गाजर आपकी किस प्रकार की जड़ है? कोनिकल या फिर आपकी पिलर या आपकी फिब्रस या फिर बच्चा आपकी तुर्करूपी। गाजर किस प्रकार की जड़ है? तो गाजर क्या है बच्चा? आपकी जमीन में कुछ इस तरह से कोनिकल शेप में पाई जाती है, तो यानी ये आपकी किस तरह की रूट है, रूट है शंकु रूपी या आपकी कोनिकल रूट्स में काउंट होती है। मिर्च में चरपराहट किसके कारण होती है या मिर्च में तीखापन इनमें से किसके कारण होता है? मिर्च में चरपराहट या मिर्च के अंदर तीखापन इनमें से किसके कारण होता है? तो मिर्च के अंदर तीखापन इनमें से किसके कारण होता है बच्चा? आपका कैप्सियासिन के कारण। किसके कारण होता है आपका? कैप्सियासिन के कारण। गाजर में लाल रंग किसके कारण होता है बताइए। गाजर का लाल रंग, नारंगी नहीं पूछा है मैंने, लाल रंग पूछा है। गाजर का लाल रंग पूछा है, ना कि आपसे नारंगी। गाजर का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है बताइए। तो गाजर का लाल रंग किसके कारण होता है? एंथ्रोसाइनिन के कारण। और यदि आपसे पूछा जाए नारंगी रंग, तब आप लोग कैरेटिन आंसर लगाएंगे। गाजर दो तरह की होती है ना, एक आपकी क्या होती है, सलाद वाली होती है, ऑरेंज कलर की होती है, तो वो जो ऑरेंज कलर होता है नारंगी रंग, वो कैरेटिन के कारण होता है। और जो आपका लाल रंग की गाजर के हलवे वाली जो आपकी गाजर होती है, जिसका सब्जी वगैरह में ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, ओके, उसके अंदर आपका पाया जाता है क्या? एंथ्रोसाइनिन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्याज में तीखा गंध किसके कारण होता है? प्याज में तीखा गंध किसके कारण होता है? प्याज में तीखा गंध इनमें से किसके कारण होता है? प्याज में तीखा गंध इनमें से किसके कारण होता है? तो किसके कारण बच्चा? आपका सल्फाइड के कारण। ठीक है, वो जो स्मेल आती है किसके कारण आती है? सल्फाइड के कारण। What is the time period of the of the pendulum of the second? ये थोड़ा सा गड़बड़ है, यहाँ पर टाइपिंग एरर है। तो बेसिकली जो आपका पेंडुलम होता है उसका टाइम पीरियड कितने सेकंड का होता है? जो पेंडुलम होता है उसका टाइम पीरियड कितने सेकंड का होता है बताइए।
What is the time period of the pendulum of the second? तो कितने सेकंड का होता है बच्चा आपका? दो सेकंड का। कितने सेकंड का होता है ये आपका? दो सेकंड का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा। के, आ, करेले में कड़वा कड़वाहट किसके कारण होती है? करेला आपका कड़वा होता है और बहुत ही कम लोगों को करेला खाने में पसंद होता है, बट करेला हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छा होता है। तो करेले में कड़वाहट इनमें से किसके कारण होती है? मोमोडर्सिन के कारण। किसके कारण होती है? मोमोडर्सिन के कारण। चलिए, श्वसन जड़ किस प्रकार के पौधे में पाई जाती हैं? श्वसन जड़ इनमें से किस प्रकार के पौधे में पाई जाती हैं? श्वसन जड़ इनमें से किस प्रकार के पौधे में पाई जाती हैं? Respiratory root is found in which type of plant? Respiratory root is found in which type of plant? श्वसन जड़ इनमें से किस प्रकार के पौधे में पाई जाती हैं? तो किसमें? आपकी मैनग्रोव में पाई जाती हैं। किसमें? मैनग्रोव में पाई जाती हैं। ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग होता है। ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग इनमें से किस चीज के लिए होता है? ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग होता है। तो ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग हम लोग किसके लिए करते हैं? एंडोस्कोपी के लिए। ठीक है, एंडोस्कोपी में हम लोग ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल करते हैं। बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं बताइए। बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को हम लोग आपका क्या कहते हैं? जीरेंटोलॉजी। क्या बोलते हैं बच्चा इसको हम लोग आपका? जीरेंटोलॉजी। कॉस्मोलॉजी आपको पता है, जितने भी आपके कॉस्मोस की जिसमें हम लोग स्टडी करते हैं, और न्यूरोलॉजी जिसमें हम लोग न्यूरॉन्स की या ब्रेन की स्टडी करते हैं। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है बताइए। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए हम लोग किस गैस का प्रयोग करते हैं? एसिटिलीन गैस का। किसका करते हैं बच्चा? एसिटिलीन गैस का हम लोग प्रयोग करते हैं। बहुत अधिक पकाना और खाद्य तेल को बार बार प्रयोग से किस तरह के कैंसरजनी पदार्थ पैदा होते हैं? यदि आप एक ही तेल को बार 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 रीयूज करते हो तो उसमें आपके कार्सिनोजेनिक कंपाउंड्स बन सकते हैं, और इनमें से किस तरह के आपके कार्सिनोजेनिक कंपाउंड उसके अंदर बन जाते हैं? तो उसके अंदर बेंजोपायरीन बन जाता है, जो कि एक कार्सिनोजेनिक कंपाउंड है, जो कि एक कार्सिनोजेनिक कंपाउंड है। किसी द्रव का पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य किस बल के कारण होता है?
The surface tension of a liquid is due to which force between the molecules? पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य किस बल के कारण होता है? तो आपका ससंजक बल के कारण। ठीक है, क्या बच्चा, ससंजक बल के कारण आपका पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन बनता है। भारत में फसलों के कुल क्षेत्रफल में से सबसे अधिक किस फसल की खेती होती है? भारत में फसलों के कुल क्षेत्रफल में से सबसे अधिक किस फसल की खेती होती है? गेहूं, चावल, मक्का या दलहन? बताइए फटाफट। सबसे ज्यादा किस चीज की आपकी खेती होती है? तो सबसे ज्यादा बच्चा गेहूं नहीं, आपकी चावल की खेती होती है। इंडिया में सबसे ज्यादा चावल की खेती होती है। केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? केंद्रक का विभाजन आपका क्या कहलाता है? केंद्रक का विभाजन आपका क्या कहलाता है? तो केंद्रक की बात जब आपसे की जाए, न्यूक्लियस की बात की जाए, तो यहाँ पर एक शब्द है कैरियो। इस कैरियो शब्द का मतलब ही होता है आपका क्या बच्चा, केंद्रक के रिगार्डिंग, यानी कि आपके न्यूक्लियस के रिगार्डिंग कोई ना कोई बात की जाएगी। तो कैरियोकाइनेसिस क्या बोलते हैं बच्चा आपका, कैरियोकाइनेसिस। किस बीमारी के परीक्षण में एलिजा जांच की जाती है? एलिजा टेस्ट इनमें से हम किस बीमारी के परीक्षण में करते हैं, या ELISA test is done in the test of which disease? तो एलिजा टेस्ट हम लोग किसके लिए करते हैं? एड्स के लिए। किसके लिए? एड्स के लिए। एड्स की full form acquired immunodeficiency syndrome. और एलिजा की यदि आपसे फुल फॉर्म पूछी जाए तो enzyme linked immunosorbent assay, enzyme linked immunosorbent assay. Reserpine का प्रयोग मुख्यतः किसके लिए किया जाता है? रेस्प्रिन का प्रयोग मुख्यतः किसके लिए किया जाता है? रेस्प्रिन का प्रयोग मुख्यतः किसके लिए किया जाता है? तो रक्तचाप को कम करने के लिए। किसके लिए? रक्तचाप को कम करने के लिए। यूरिया में सबसे ज्यादा किस तत्व की बहुलता होती है? यूरिया में सबसे ज्यादा किस तत्व की बहुलता होती है, या यूरिया के अंदर इनमें से सबसे ज्यादा कौन सा एलिमेंट पाया जाता है? तो यूरिया के अंदर सबसे ज्यादा इनमें से कौन सा एलिमेंट पाया जाता है? आपका नाइट्रोजन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आंवले में कसेलापन किसके कारण होता है? आंवले में कसेलापन इनमें से किसके कारण होता है? आंवले के अंदर जो आपका तीखापन होता है, थोड़ा सा जो कसेलापन होता है, खट्टा और तीखापन जो होता है, वो बेसिकली किसके कारण होता है? आपका टैनिन के कारण। किसके कारण होता है? टैनिन के कारण। चलिए, सलजम किसकी रूपांतरित जड़ का उदाहरण है, या सलजम किस प्रकार की जड़ें हैं, या फिर बच्चा सलजम आपकी किस प्रकार की जड़ें हैं बताइए। सलजम आपकी किस प्रकार की जड़ें हैं? फटाफट आंसर करेंगे।
सलजम आपकी किस प्रकार की जड़ें हैं? तो सलजम बच्चा किस प्रकार की जड़ें हैं आपकी? तुर्की रूपी, ठीक है, आपकी क्या बच्चा तुर्क रूपी जड़ें हैं, ये आपकी फ्यूजीफॉर्म रूट्स में काउंट होती हैं। आलू के कंदों का हरापन इनमें से किसके कारण होता है? जब आलू आपका जर्मिनेट होता है तो उसमें से आपके दो इस तरह से कंद निकलने शुरू हो जाते हैं, देखा होगा ना, इस तरह से कुछ आपका जर्मिनेट होना शुरू होता है, तो ये आपके ग्रीन कलर के होते हैं। तो ये ग्रीन कलर के ही क्यों होते हैं? ये आपके ग्रीन कलर के ही क्यों होते हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। रेस्प्रिन बच्चा आपकी एक दवाई है। सेलोनिन किसके कारण? आपका सेलेनिन के कारण आपके आलू के कंदों का हरा रंग होता है। किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा का कितना घन फीट वायु प्रत्येक 10 सेकंड में आवश्यक है? किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा का कितना घन फीट वायु प्रत्येक 10 सेकंड में आवश्यक होता है, बताइए। तो कितना? 1000 घन फीट। कितनी जरूरी होती है आपकी? 1000 घन फीट, ठीक है जी। तो अब देखिए बच्चा आप लोग लास्ट में मैं आपको डेली एक ही सजेशन देती हूँ कि science का यदि तुम्हें एक साथ तोड़ चाहिए, यदि आप लोगों को science का एक साथ तोड़ चाहिए तो अड्डा 24/7 आप लोग वेबसाइट को विजिट करेंगे और यहाँ पर सिंपल सर्च बटन में आप लोग क्या लिखेंगे? Rocket science. सर्च बटन में आप लोग सिंपल क्या लिखेंगे बच्चा? रॉकेट science लिखेंगे, R O C K E T, ठीक है। जैसे ही बच्चा आप लोग लिखोगे तो आपको खुद पे खुद यहाँ पर सजेशन में मिल जाएगा SSC MTS hawaldar स्पेशल। ये बच्चा आपका रॉकेट science का बैच है जिसमें मैंने 10 घंटे में आपको पूरी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कराई है, ठीक है। और एग्जाम ओरिएंटेड है, ऑलरेडी हजारों बच्चे इसको खरीद चुके हैं, तो आप लोग भी खरीद सकते हैं। हालांकि बहुत सारे बच्चे इसमें इस बैच के होंगे, बट जो नहीं परचेज किया है तो आप लोग आराम से मतलब बेसिकली तीन, तीन दिन में आप लोग अपनी science की टेंशन को खत्म कर सकते हैं। थ्योरी भी कराई है और एमसीक्यू भी कराए हैं, बट आप लोग कूपन कोड याद रखेंगे वाई चार सौ छियालीस और प्राइस आपको दिख रहा होगा कितना ही कम प्राइस है यहाँ पर बच्चा आपका, मात्र आपका कितना है नब्बे रुपए में ये बैच आपको कितना तीन महीने के लिए वैलिड रहेगा। तो वाई चार सौ छियालीस कूपन कोड लगाकर आप लोग जिन्होंने भी नहीं लिया है आज ही रॉकेट science का बैच लेंगे। क्लियर? ओके जी, एक क्विक रिवीजन हो जाएगा आपका। वो बच्चे जो परेशान हैं और वाई चार सौ छियालीस एस जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज नहीं लगाई है वो लोग टेस्ट सीरीज जरूर परचेज करेंगे। और बच्चा आप लोग अपने सिलेक्शन को जितना हो सकता है उतना अपने करीब लेके आइए अपनी मेहनत के द्वारा, ठीक है जी। ओके, कोई डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और ये बैच लेना आपके लिए एक तरह से मैं यही सोचूं, अ, मतलब बोलूँगी कि मैंडेटरी ही है और बहुत मेहनत लगी थी, बहुत सारे बच्चे कनेक्टेड हैं, बट वो बच्चे जो नए जुड़ते हैं हमसे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और दूसरी बात, ये बैच यार अस्सी नब्बे रुपये कुछ होते नहीं है, है ना। अस्सी नब्बे रुपए कुछ नहीं होते हैं। दूसरा एक और सजेशन है मेरा आप सबके लिए, ठीक है। और बच्चा सजेशन क्या है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे मेरे नाम के साथ में आपको एक लिंक मिलेगा, ठीक है। आप लोगों को एक लिंक मिलेगा जहां पर एप्लीकेशन डाउनलोड लिखा होगा। तो जो बच्चे नए हैं वो एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं, क्योंकि बहुत सारा फ्री स्टडी मटेरियल मिलता है और आप हमसे वहां डायरेक्ट कनेक्ट भी हो सकते हैं। कम्युनिटी के नाम से आपको एक डायरेक्ट ग्रुप बने मिलेंगे, हर टीचर के नाम से आप वहां हमसे मैसेज पे चैट कर सकते हैं, बातें कर सकते हैं। तो वो आप लोग एप्लीकेशन मेरे नाम के साथ में डाउनलोड कर सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा। चलिए अब आपसे कल मुलाकात होगी इसी समय। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।